गर्मियों के मौसम में हम सभी के शरीर से पसीना निकलता है। हालांकि कुछ मामलों में सर्दी के मौसम में भी आपको पसीना आ सकता है। जैसे हम जब भी कोई शारीरिक गतिविधि करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं या कोई बहुत मेहनत वाला काम करते हैं, शरीर में पसीना निकलना बहुत सामान्य है और यह शरीर के तापमान कम करने के लिए बेहद जरूरी भी है। साथ ही पसीना आपके शरीर में टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में भी मदद करता है। लेकिन अक्सर यह देखा जाता है कि कुछ लोगों को दूसरों की तुलना में ज्यादा पसीना आता है। वैसे तो इसके कई कारण हो सकते हैं, लेकिन कुछ मामलों में यह किसी गंभीर बीमारी का संकेत भी हो सकता है। आज के इस वीडियो में ज्यादा पसीना आने के क्या कारण हैं और इससे राहत पाने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। आइए सबसे पहले जानते हैं ज्यादा पसीना आने के कारण। ज्यादा पसीना अक्सर तब आता है जब आप किसी रोग से ग्रस्त हो, जैसे पीनियल या thyroid gland disorder, diabetes mellitus, menopause, बुखार, एंजाइटी और हृदय रोग आदि। लेकिन कई बार आपको बिना किसी रोग के भी अत्यधिक पसीना आ सकता है। ऐसा मुख्य रूप से तब होता है जब पसीने की ग्रंथियों को ट्रिगर करने वाली नसें अत्यधिक सक्रिय हो जाती हैं। कई दवाओं के सेवन से भी शरीर में गर्मी हो जाती है, जिससे शरीर से ज्यादा पसीना निकलता है। इसके अलावा अत्यधिक पसीना आने का एक मुख्य कारण शरीर में पित्त का बढ़ना भी है। क्या है ज्यादा पसीने आने का उपचार? अगर ज्यादा पसीना आने की समस्या किसी स्वास्थ्य स्थिति से जुड़ी हुई है तो इससे लेकर आप कुछ नहीं कर सकते। इस स्थिति में आपको पहले अपनी बीमारी के लिए उपचार लेने की आवश्यकता है। लेकिन जैसा कि हमने बताया, ज्यादा पसीना आने का एक मुख्य कारण शरीर में पित्त का बढ़ना भी है, तो इसलिए आपको शरीर में पित्त दोष को संतुलित करने से अत्यधिक पसीना, शरीर में गर्मी की गंध के साथ ही शरीर की जलन आदि को कम करने में बहुत मदद मिल सकती है। इसके लिए आप कुछ टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। नंबर एक, धनिये का पानी। धनिये के बीज लें और उसे पीस लें। फिर एक बर्तन में थोड़ा पानी लें और उसमें धनिये के बीज का पाउडर डालें। इसे रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ दें। इस पानी को सुबह खाली पेट पिएं, इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। नंबर दो, खसखस का पानी। दो लीटर पानी में एक चम्मच खसखस की जड़ों को 20 मिनट तक उबालें। इसे छान लें और एक बोतल या किसी बर्तन में स्टोर कर लें। पूरे दिन सादे पानी के बजाय इस पानी को पिएं, इससे भी आपको काफी फायदा मिलेगा। नंबर तीन, बॉडी पेस्ट। गुलाब जल में अंतमूल की जड़, चंदन, आंवला और खसखस का पाउडर मिलाएं। इसे अच्छी तरह से मिक्स करें और इसका एक पेस्ट बना लें। इसे अपने शरीर पर लगाएं और 15 से 20 मिनट के बाद धो डालें। इसी तरह सफेद चंदन का पेस्ट बनाएं और इसे अपने शरीर के उन हिस्सों पर लगाएं जहां से ज्यादा पसीना निकलता है। इससे भी आपको बहुत फायदा मिलेगा। नंबर चार, नहाने के लिए पानी। 20 ग्राम नाल पारमंदी चूर्ण को पानी में 15 से 20 मिनट तक उबालें। इसे छान लें और शरीर को धोने के लिए सादे पानी की जगह इस्तेमाल करें। नंबर पाँच, आहार में बदलाव करें। ज्यादा मसालेदार खट्टे फूड्स के सेवन से बचें। गर्म तासीर वाले फूड्स कम खाएं। आठ से दस किशमिश रात को पानी में भिगो दें और अगली सुबह खाली पेट इसका सेवन करें। कड़वे और कसैले फूड्स को डाइट में शामिल करें। इन सब उपाय से आपको ज्यादा पसीना आने की बीमारी से राहत मिल सकती है।